हमारे शास्त्र यह बताते हैं कि यज्ञ से वातावरण और अन्य आदि सुसंस्कारी और प्राणवान बनते हैं। यज्ञ में बचा हुआ यज्ञावशिष्ट भोजन करने वाला सज्जन पाप कर्मों से मुक्त हो जाता है और जो मात्र अपने लिए बनाता और खाता है वह पाप खाता है। भोजन करने से पूर्व भगवान को समर्पित करने के बाद भोजन करने से व्यक्ति हर एक प्रकार के ऋण से मुक्त होता है। मात्र भोजन ही नहीं, परंतु अपनी संपत्ति, बुद्धि, शक्ति, ज्ञान, वैभव, समय और प्रभाव का एक अंश परमार्थ कार्य के लिए दान करके अपने अथवा परिवार के उपयोग में लेने से व्यक्ति, परिवार और समाज उत्कर्ष और शांति प्राप्त करता है। भोजन शुद्ध होता है तो अंतःकरण शुद्ध और पवित्र बनता है और अंतःकरण अर्थात सत्व शुद्धि से पूर्ण तत्व परमात्मा का अनंत स्मरण होता है। इसी से सभी दोष, दुर्गुण और कुसंस्कार का नाश होता है। त्याग पूर्वक भोग किया अन्न हमारे अंदर बल और प्राण शक्ति को धारण करता है। ईमानदारी से प्राप्त एवं संस्कार युक्त अन्न ही मनुष्य में सद्बुद्धि।